हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल kakshaganit में। आज एक बिल्कुल नया चैप्टर हम आपके लिए लेके आए हैं, त्रिकोणमिति। त्रिकोणमिति के बारे में हम बाद में बताएंगे। आज हम पहले सबसे पहले आपसे ये डिस्कशन करेंगे कि इसमें से आपको बोर्ड एग्जाम में कितने मार्क्स लेने हैं। इसमें से मिनिमम 15 और मैक्सिमम 20 नंबर आपको लेने हैं। हमने ये वेरिएशन क्यों रखा 15 और 20 वाला, क्योंकि इस वर्ष कोरोना वायरस के वजह से क्योंकि आपके कुछ क्लास नहीं लग पाए हैं और जो भी लगेंगे क्लास अब भविष्य में वो मेरे ख्याल से अब पूरा नहीं हो सकता था, इसलिए कुछ सिलेबस आपके पाठ्यक्रम से निकाल दिया गया है, कुछ पाठ्यक्रम कम कर दिया गया है। तो वहाँ से जो कम किया गया है उसमें इस प्रश्नावली के जो अंत में आपका 10.4 एक्सरसाइज है उसको इस वर्ष पाठ्यक्रम से निकाल दिया गया, अर्थात वो इस वर्ष अब आपको नहीं पढ़ना है। इसलिए हो सकता है कि कुछ कम मार्क्स का आए या हो सकता है उसी पे आए, मतलब हम ये नहीं बता सकते हैं कि थोड़ा बहुत कम ज़्यादा हो सकता है, लेकिन ये पक्का है कि 15 नंबर मिनिमम और 20 नंबर तक जाएगा। ठीक, ये आप बिल्कुल डिट और माने। तो चलिए, ये तो बात हो गई कि आपको क्या कितने नंबर का पूछा जाएगा, ये तो ये बात हो गई। अब, अब आप अपने टॉपिक पे आएँ कि त्रिकोणमिति क्या है। तो त्रिकोणमिति का जैसा शब्द है, उसका शब्द ये कहता है कि त्रिकोण मानी तीन कोणों की और मिति मानी मापन, तीन कोणों का मापन। तो तीन कोण, जब किसी आकृति के तीन कोण होंगे तो निश्चित रूप से उसकी तीन भुजाएं होंगी। तो तीन भुजाओं का और तीन कोणों का मापन इस अध्याय में आपको सीखना है। ठीक है, एक बात और आपको याद रखनी है कि यहां पर जो आपकी त्रिकोणमिति है उस बिल्कुल बेसिक चीजें इसमें बताई हैं आपको। जो और स्टैंडर्ड चीजें हैं वो अगले वाले, आगे वाले कक्षाओं में आपको सीखने को मिलेंगी। यहाँ पर जो त्रिकोणमिति है वो छोटी सी स्तर की है, मानी आपको समझना है कि जो त्रिकोणमिति समकोणी त्रिभुज पर आधारित है, उस समकोणी त्रिभुज पर आधारित त्रिकोणमिति आपको यहाँ पर पढ़नी है। तो चलिए देखो, हम आपको ये बताएं, जैसे हम ये मान लें कि ये आपका कोई एक त्रिभुज है और ये त्रिभुज आपका एक समकोणी त्रिभुज है, इसका नाम दे दें ए बी सी। ठीक, ये है आपका एक समकोणी त्रिभुज। इसमें अगर हम ए वाले कोण को ये मान लें कि कोई न्यून कोण थीटा है, इसका सिंबल हमने जो दिया है इसको क्या बोला है हमने, थीटा। तो ये अगर ये न्यून कोण थीटा है याद रखना है कि जो न्यून कोण के सामने की भुजा होती है उस भुजा को आपको लिखना है लंब। क्या लिखना होता है? लंब। बहुत ध्यान से रखना है आपको। तीन भुजाएं केवल हमने बताई और तीनों भुजाओं का नाम आपको याद रखना है कि एक तो हमने बताया कि इसमें एक न्यून कोण होगा और इस न्यून कोण के सामने वाली जो भुजा होगी उसका नाम आपको रह, याद रखना है लंब होगा। और एक जो 90 डिग्री का कोण होगा उसके सामने वाली भुजा को आपको याद रखना है, इसका नाम कर्ण होगा। वैसे समकोणी त्रिभुज में कर्ण जो होता है वो सबसे सबसे बड़ी भुजा होती है, तो ये आपकी जो सबसे बड़ी वाली भुजा है ये कर्ण है। या ऐसे भी याद रख सकते हैं कि जो 90 एंगल के सामने वाला भुजा है उसी को हम कर्ण कहेंगे। ठीक है, अब तीसरी एक भुजा और रह गई, तो निश्चित रूप से जो तीसरी बची हुई भुजा है उसको हम कहेंगे आधार। ठीक है, देखिए अब आपने ये सोचा कि आधार का मतलब नीचे बेस पे जो है वही भुजा आधार है, ऐसा नहीं है। अगर हम इसको इसी त्रिभुज को देखो ऐसे बना दें, त्रिभुज आपका वही है, अगर ए बिंदु यहां बन, बना दें, ठीक, बी ज्यों का त्यों, सी यहां बना दें और न्यून कोण ये थीटा बना दें, बात समझना ध्यान से। तो हमने आपको अभी बताया कि न्यून कोण के जो सामने वाली भुजा होगी उसको क्या कहते हैं हम, लंब कहते हैं। तो यहां पर न्यून कोण ये इसके सामने वाली भुजा ये कहलाएगी, अर्थात ये आपका फिर लंब हो जाएगा। ठीक है, ऐसा मत सोचना कि लंब मतलब आधार पर ये भुजा लंबवत है, तो इसको अक्सर लड़के यही लंब मान लेते हैं। तो यहां पर इस हिसाब से देखा जाए तो ये लंब लग रही है, लेकिन नहीं, लंब किसको कहेंगे, जो न्यून कोण हमने माना है उसके सामने वाली भुजा को क्या कहेंगे हम, लंब कहेंगे। और जो 90 अंश के सामने वाली भुजा है वो, वो निश्चित रूप से, निश्चित रूप से कर्ण ही होगी, इसको तो आप कर्ण कहना कहना है। ठीक, और जो तीसरी बची उसको क्या कहेंगे हम, आधार कहेंगे। बोलो क्लियर हो गया? पहले आप तीनों भुजाओं के बारे में सेटिस्फाई हो गए कि लंब किसे कहेंगे, आधार किसे कहेंगे और कर्ण किसे कहेंगे। ठीक है, इसके बाद अब इनमें कुछ अनुपात हैं, वो क्या है देखिए, जैसे अगर हम लंब से कर्ण का अनुपात देखें तो लंब से जो कर्ण का अनुपात होगा उसको हम साइन थीटा कहते हैं। क्या कहते हैं? Sine theta. लंब से जो कर्ण का अनुपात होगा उसको क्या कहते हैं हम, साइन थीटा कहते हैं। याद रखना है आपको। अच्छा, इसके बाद आधार से जो कर्ण का अनुपात होगा, आधार से जो कर्ण का अनुपात होगा, आधार बटे कर्ण होगा, उसको आपको याद रखना है ये कॉस थीटा होता है। ठीक, थीटा मानी वो न्यून कोण जो हमें प्रश्न में दिया जाएगा। ठीक है, इसके बाद अगर हम टेन थीटा की बात करें तो ये होता है लंब बटे आधार, लंब बटे आधार, लंब और आधार के अनुपात को क्या कहते हैं हम, टेन थीटा कहते हैं। ये तीन निष्पत्तियां आपकी मुख्यतः तीन निष्पत्तियां हैं और तीन निष्पत्तियां इसकी व्युत्क्रम और होती हैं, उनको क्या कहते हैं, देखिए कॉट थीटा कहेंगे। कॉट थीटा ये क्या होता है, आधार और लंब का अनुपात होता है, आधार अपॉन लंब।
अर्थात हम ऐसे भी कह सकते हैं कि टेन का अगर व्युत्क्रम कर दें तो कॉट मिल जाएगा। ठीक है, इसी प्रकार अगर हम ये सेक का व्युत्क्रम कर दें, अर्थात ये लिख दें कर्ण अपॉन आधार, क्या लिख दें, कर्ण अपॉन आधार, तो इसको क्या लिख देंगे, सेक थीटा लिखेंगे। ठीक, और अंत में एक अगर हम इसका उल्टा कर दें, किसका, साइन का उल्टा कर दें, कर्ण अपॉन क्या कह दें, कर्ण अपॉन लंब, तो इसको हम कहेंगे कोसेक थीटा। क्या कहेंगे, कोसेक थीटा। ठीक, तो इस तरीके से मैंने आपको छह निष्पत्तियां बताई। त्रिकोणमिति की कितनी निष्पत्तियां आप टोटल हो गई, छह निष्पत्तियां हो गई, जिसमें कि साइन थीटा बराबर होता है लंब बटे कर्ण, कॉस थीटा बराबर होता है आधार बटे कर्ण, टेन थीटा बराबर होता है लंब बटे आधार, कॉट थीटा बराबर होता है आधार बटे लंब, और सेक थीटा बराबर कर्ण बटे आधार, जबकि कोसेक थीटा बराबर कर्ण बटे लंब होता है। क्लियर? तो मेरे ख्याल से आपको निष्पत्तियां बिल्कुल स्पष्ट समझ में आ गई होंगी। साथ ही साथ एक बात यह भी समझ में आ गई होगी कि इन निष्पत्तियों में भी परस्पर कुछ संबंध होता है। क्या समझ में आया आपको? अब मैंने बताया आपको कि साइन का व्युत्क्रम क्या लिखा हमने, कोसेक। देखिए यहां पर कर्ण ऊपर कर दिया और ये लंब से भाग कर दिया, तो इसका मतलब साइन और कोसेक भी आपस में एक दूसरे के व्युत्क्रम होते हैं। आपको ये भी जानना है, आपको याद रखना है कि साइन थीटा जो होता है वो कोसेक थीटा का व्युत्क्रम होता है, या इसको ऐसे भी कह सकते हैं, कैसे, कोसेक थीटा जो होता है वो साइन का व्युत्क्रम होता है, एक बटे साइन लिख सकते हैं, या इसको ऐसे भी कह सकते हैं, समझे बात ध्यान से, कैसे कि अगर इधर ले आए तो ये साइन थीटा और इसमें कोसेक थीटा का मल्टीपल हो जाएगा, तो ये बराबर कितना हो जाएगा, एक। बात तीनों एक ही लिखी है, sine theta equal to one upon cosec theta, या ये कहें cosec theta equal to one upon sine theta, या ये कहें कि साइन थीटा और कोसेक थीटा दोनों का गुणनफल बराबर कितना होता है, एक होता है। क्लियर आ रहा होगा समझ में। इसी प्रकार बिल्कुल यहां पर आ जाएं, कॉस अभी हमने आपको बताया कॉस का का व्युत्क्रम होता है कॉस थीटा बराबर एक बटे सेक थीटा, मानी अभी हमने आपको बताया ये देखो कॉस लिखा हुआ है और कॉस का व्युत्क्रम हमने आपको देखो सेक लिख के बताया था, बताया था ना। ये देखिए कर्ण बटे आधार, कर्ण बटे आधार, उल्टा कर दिया ना, तो यहां पर इसका मतलब है कॉस थीटा का का व्युत्क्रम है सेक थीटा का, तो कॉस थीटा इक्वल टू क्या हो जाएगा, वन अपॉन सेक थीटा, या इसको ऐसे लिख दें सेक थीटा बराबर वन अपॉन कॉस थीटा, या इसको ऐसे लिख सकते हैं कि इधर ले आएंगे तो लिख दें कॉस थीटा इंटू में sec theta equal to one.
ठीक, किसी को कोई दिक्कत नहीं। इसी प्रकार एक अंतिम और बात कि टेन थीटा जो होता है वो आपका कॉट थीटा का व्युत्क्रम। ये देखिए टेन ये और ये कॉट, ये देखिए उल्टा लिखा होगा, लंब बटे आधार, ये आधार बटे लंब, तो है ना उल्टा एक दूसरे से। टेन थीटा इक्वल टू क्या लिखेंगे, वन अपॉन कॉट थीटा, ठीक, या इसको ऐसे कह सकते हैं tan theta into cot theta equal to one. बोलो क्लियर। तो इस तरीके से आपके पास टेन से आपको पता होना चाहिए कि टेन का व्युत्क्रम कॉट होता है, साइन का व्युत्क्रम कॉसेक होता है। यहां पर दो बार लिखना मेरे ख्याल से कोई उचित नहीं है, आपको याद रखना है टेन का व्युत्क्रम कॉट होता है तो कॉट का व्युत्क्रम टेन होता है, सीधा सीधा है, या इनका दोनों का गुणनफल बराबर कितना होता है, एक होता है। इसी प्रकार साइन का व्युत्क्रम कॉसेक होता है या कॉसेक का व्युत्क्रम साइन होता है, अगर इन दोनों का गुणा कर दिया जाए तो बराबर एक होगा। इसी प्रकार कॉस थीटा बराबर एक बटे सेक थीटा होता है, अर्थात cos theta equal to one upon sec theta, या कहेंगे sec theta equal to one upon cos theta, या सेक थीटा और कॉस थीटा दोनों का गुणनफल बराबर एक। इतना मेरे ख्याल से आपको बेसिक बिल्कुल स्पष्ट समझ में आ गया होगा, किसी को कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। और अगर आपको इतना समझ में आ गया तो आप ये माने कि आपकी एक एक्सरसाइज कंप्लीट हो गई। यही सूत्र हैं, यही सब बेसिक है, कुछ भी आपको नया नहीं करना है, आपको केवल तीन बातें सीखनी है, केवल और केवल तीन। कौन सी? किसी भी समकोणी त्रिभुज में कर्ण क्या होता है, लंब क्या होता है, आधार क्या होता है। हमने आपको बताया जो न्यून कोण दिया जाए उसके सामने की भुजा को आपको लंब लिखना है, नब्बे अंश के सामने वाली भुजा को कर्ण लिखना है, और तीसरी जो भुजा बची है उसको हम आधार कहेंगे। ठीक है। फिर इसके बाद जो हमने निष्पत्तियां लिखी हैं, थोड़ा हम देखिए इनको याद करने का एक हम आपको ट्रिक बता दें। क्या, जैसे हम यहां पर एक शब्द लिख दें L A L upon K K A, इसका क्या अर्थ है, पूरा अर्थ समझ लें। जैसे एल मानी, एल मानी लंब, ए मानी, ए मानी आधार। हम हिंदी में बिल्कुल शुद्ध हिंदी में याद करवा दें आपको। एल मानी क्या है, लंब, ए मानी आधार और के मानी कर्ण। यहां पर आपकी तीन भुजाएं हैं, इस भुजा को के मानी कर्ण कह दें, इस भुजा को ए मानी आधार कह दें और इस भुजा को लंब कह दें। ठीक है ना। तो यहां पर देखिए साइन थीटा बराबर, अगर इस यहां पर इसको देखें कट करके, लंब बटे कर्ण, ये आपका क्या हो जाएगा, ये साइन हो जाएगा। ठीक, साइन थीटा बराबर क्या हो जाएगा, लंब बटे कर्ण। इसको यहां पर देखो, ये आपका कॉस है, इसको कहेंगे कॉस थीटा, मानी कॉस थीटा बराबर क्या होता है, आधार बटे कर्ण। ठीक, और एक तीसरा शब्द है आपका, ये इसको कहेंगे टेन थीटा। तो टेन थीटा बराबर क्या होता है, लंब बटे आधार।
ठीक, अब अगर हम तीन निष्पत्तियाँ याद हैं और हमें पता है कि तीन तीन की उल्टी होती हैं, तो टेन का उल्टा करेंगे तो क्या मिलेगा, कॉट मिलेगा। अगर हमें कॉट याद करना है तो आपको लिखना है ए बटे एल, अर्थात आधार बटे लंब। ये इधर से गिनती गिन दें, अगर यहाँ पर कॉट लिख दें तो कॉट बराबर हो जाएगा आधार बटे लंब। सेक यहाँ लिख दें तो सेक थीटा बराबर क्या हो जाएगा, कर्ण बटे आधार। और यहाँ पर लिख दें कोसेक थीटा, तो ये कोसेक थीटा बराबर कर्ण बटे लंब लिख दें। ठीक है, मेरे साथ समझ में, मेरे सामने किसी को कोई समस्या नहीं होगी। आपको केवल ये लिखना है एल ए एल मानी लाल कह सकते हैं और के के ए मानी कका कह सकते हैं। तो इस तरीके से हमें इसको याद रखना है, ये साइन है, ये कॉस है, ये टेन है, और इधर से याद रखेंगे तो ये कॉट है, ये सेक है और ये कोसेक है। क्लियर? तो ये बेसिक चीजें अगर आपको याद हो गई हैं तो मेरे ख्याल से अब सीधा सीधा हम एक्सरसाइज की तरफ आपको लेके चल रहे हैं। ठीक है, किसी को कोई समस्या नहीं? अगर किसी को कोई समस्या है तो बताओ भाई। क्लियर? चलिए एक्सरसाइज के कुछ सवाल देखते हैं। तो देखिए एक्सरसाइज का पहला क्वेश्चन, एक समकोणी त्रिभुज है, इसमें कोण बी समकोण है। इस समकोणी त्रिभुज में ए बी भुजा 24 सेंटीमीटर दी गई है, बी सी भुजा 7 सेंटीमीटर दी गई है। देखिए एक चित्र बना के बताएं आपको, आपको एक समकोणी त्रिभुज बनाना है और इस समकोणी त्रिभुज में बी वाला कोण यहां बनाना है 90, समकोण बनाना है, और ये आपका ए और सी, इसको आप कहीं भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात, ठीक। तो ये आपका क्या है, समकोणी त्रिभुज है, इसमें बी वाला कोण समकोण है और इसमें ए बी भुजा 24 दी गई है, तो ये वाली भुजा आपको लिखनी है कितनी, 24 सेंटीमीटर, और बी सी भुजा को लिखनी है कितना, 7 सेंटीमीटर। ठीक, ये आपका 7 है, ये 24 है। वैसे चित्र के हिसाब से थोड़ा इसको बड़ा बनाना चाहिए, इसको छोटा बनाना चाहिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हम फिलहाल इसको हम 24 मान लेते हैं और इसको 7 मान लेते हैं। अब चूंकि हमें साइन ए की वैल्यू ज्ञात करनी है और साइन ए बराबर हमने क्या बताया, साइन लंब बटे कर्ण होता है, होता है ना। तो यहां पर अभी हमें कर्ण की वैल्यू पता नहीं है, तो हम पाइथागोरस प्रमेय लगा के इस कर्ण की वैल्यू पहले पता कर लेते हैं। पाइथागोरस प्रमेय आपको आता है, कर्ण का वर्ग शेष दोनों भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर होता है। ठीक है ना, हमने आपको ज्योमेट्री में प्रूफ भी करवाया है, कर्ण वर्ग बराबर लंब वर्ग प्लस आधार वर्ग, ये हमने आपको वहां पर प्रूफ करवा दिया है। अगर आई बटन दबा के आप इसको देखना चाहें तो एक बार देख सकते हैं। तो इस तरीके से ये आपका कर्ण निकालना है, इसको हम यहां पर लिख देते हैं समकोणी त्रिभुज ए बी सी में पाइथागोरस प्रमेय से।
प्रमेय से। तो पाइथागोरस प्रमेय अभी हमने बताया आपको क्या होता है, कर्ण का वर्ग शेष दोनों भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर होता है। अर्थात कर्ण का वर्ग मानी सी ए का वर्ग बराबर लंब कितना है बी सी, तो बी सी का वर्ग, और आधार कितना है ए बी, तो लिख दें ए बी का वर्ग। क्लियर बात। सी ए की वैल्यू हमें ज्ञात करनी है, बी सी की वैल्यू दी गई है सात, तो लिखना है सात का वर्ग, और प्लस ए बी की वैल्यू दी गई है कितनी चौबीस, लिख दें चौबीस का स्क्वायर। तो यहाँ हो जाएगा सात का वर्ग उनचास प्लस चौबीस का चौबीस में गुणा पाँच सौ छिहत्तर होता है, और दोनों को जब जोड़ेंगे तो आपका ये नौ छः पंद्रह पाँच हासिल एक, सात चार ग्यारह एक बारह की दो, और ये आपका पाँच और एक छः, छः सौ पच्चीस। अगर वर्गमूल लें तो सी ए बराबर कितना हो जाएगा पच्चीस सेंटीमीटर। सी ए मानी ये कर्ण आपका पच्चीस सेंटीमीटर देखो निकल के आ गया, सही है। अब त्रिभुज की तीनों भुजाएं हमारी कंप्लीट हो गई, ये भुजा, ये भुजा और ये भुजा। देखो इसमें आप कब इसको आधार मानेंगे, कब इसको लंब मानेंगे, ये अभी हमने आपको बताया, उसके हिसाब से करना है आपको। सबसे पहले आप आ जाओ तो यहाँ पर आपको लिखना है साइन ए की वैल्यू ज्ञात करनी है, और साइन ए बराबर देखिए ये वाला ए लिखा है ना, तो अब आपका न्यून कोण ये हो गया जिस पे हमने थीटा लिखा था, वो कोण आपका ये है। तो जब ये यहाँ पर कोण बनेगा तो हमने क्या बताया, इसके सामने वाली भुजा को लंब मानेंगे, ये लंब हो गया, और ये आपका क्या हो गया, आधार हो गया। कर्ण बदलता नहीं है, कर्ण आपका 90 एंगल के सामने वाली भुजा को क्या कहते हैं, कर्ण कहते हैं। तो यहाँ पर साइन बराबर आपको लिखना है, कितना लिखना है, लंब बटे कर्ण। देखिए शॉर्ट में लिख दिया हमने एल अपॉन के, मानी लंब अपॉन कर्ण, ठीक है ना। इसको अगर हम यहां से लिखना चाहें तो क्या लिखे, इसको लंब क्या लिखेंगे, ये बीसी वाली लंब भुजा है और कर्ण आपकी ये सी ए वाली भुजा है। अगर लिखना चाहें तो ऐसे भी लिख सकते हैं, बी सी और बटे में सी ए, ठीक। बी सी की वैल्यू कितनी है सात और बटे में सी ए की वैल्यू कितनी है पच्चीस। तो ये आपका साइन ए क्या का मान क्लियर हो गया, ठीक है ना। इसी प्रकार अगर हम कॉस ए का मान निकालना चाहें तो ये देखिए कॉस ए बराबर निकाल दें तो ये हो जाएगा कॉस ए बराबर क्या होता है, आधार बटे कर्ण होता है ना। तो आधार यहाँ पर क्या है, ये है आपका ए बी आधार है, और बटे में कर्ण, कर्ण कितना है सी ए, आपका सी ए लिखना है आपको। तो अब बताएं ए बी की वैल्यू कितनी है, चौबीस है, चौबीस लिखना है, और सी ए की वैल्यू आपकी कितनी है, पच्चीस है। तो इस तरीके से आप कह सकते हैं कि कॉस ए का मान कितना हो गया, कॉस ए बराबर चौबीस बटे पच्चीस। क्लियर, कोई डाउट? इसके बाद अब आपके पास यहां पर आ जाते हैं, यहां पर थोड़ा समझने की बात है। अब आपको समझना है साइन सी, ये देखिए कोण आपका सी ये है, है ना। अगर यहाँ पर अगर हम टिक मार दें, अब यहाँ से काम खत्म, अब यहाँ पे हमने टिक मार दिया, तो अगर यहाँ पर ये न्यून कोण बनाएंगे तो न्यून कोण के सामने वाली भुजा को क्या कहते हैं, लंब कहते हैं। अब आपका लंब ये हो जाएगा, पलट जाएगा। देखिए ध्यान दें थोड़ा, अब आपको यहाँ पर इस भुजा को लंब रखना है याद, ठीक है, और ये भुजा आपका आधार हो जाएगा, ये आपका कर्ण बदलता ही नहीं है। तो अब आपको यहां पर लिखना है साइन सी, साइन सी बराबर सूत्र तो वही बताया हमने, क्या बताया, लंब बटे कर्ण, लंब बटे कर्ण लिखना आपको लंब बटे कर्ण ही है, लेकिन लंब पे कौन सी भुजा मानोगे आप, लंब वाली भुजा अब ये हो जाएगी, क्योंकि ये वाले देखो हमने बताया है जो न्यून कोण होता है उसके सामने वाली भुजा को क्या कहते हैं, लंब कहते हैं। ये आपका लंब होगा, लंब कितना होगा ए बी और अपॉन में कर्ण, कर्ण आपका सी ए बना रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर लंब पर आपको लिखना है कितना, 24 और कर्ण पर लिखना है 25। तो ये आपका साइन सी का मान हो गया, मेरे ख्याल से समझ में आ रहा होगा। इसके बाद फिर आपको कॉस सी की वैल्यू ज्ञात करनी है। कॉस सी सूत्र वही याद रखना है, कॉस बराबर क्या बताया हमने, आधार बटे कर्ण, आधार बटे कर्ण लिखना है, लेकिन आधार कौन भुजा हो जाएगी, अगर ये हमने बताया ये लंब है तो इसका मतलब आधार ये है ना, आधार आपको लिखना है कितना, बीसी, और कर्ण आपको वही लिखना है सी ए। बताएं बीसी की वैल्यू कितनी है, बीसी की वैल्यू है 7 और कर्ण कितना है 25। तो ये आपका कॉस सी का मान आ गया कितना, सात बटे पच्चीस, ठीक। तो साइन सी के मान और कॉस सी के मान निकालने के लिए न्यून कोण ये माना जाएगा, और न्यून कोण ये माना जाएगा तो इसको आपको क्या लिखना है, लंब लिखना है, ये आधार है, ये कर्ण। और अगर साइन ए और साइन ए और कॉस ए की बात की जाए तो निश्चित रूप से फिर ए एंगल की बात की जा रही है तो ए एंगल के सामने वाला ये लंब हो जाएगा, ये लंब हो जाएगा। अगर साइन ए और कॉस ए के लिए ये लंब हो जाएगा, ये आधार हो जाएगा, और कर्ण बदलता नहीं है। क्लियर? तो इस तरीके से मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा पूरा। तो अब सवाल संख्या दूसरा देखते हैं। देखिए दूसरा क्वेश्चन, यहां पर इसमें आपको एक त्रिभुज दिया गया है पी क्यू आर, इसमें क्यू वाला कोण 90 है। आपसे कहा गया है कि tan P minus cot R का मान आपको बताना है। तो हम टेन पी का मान पहले अलग ज्ञात कर लें, कॉट आर का मान ज्ञात कर लें और फिर आपस में घटा देंगे, सीधा सीधा हो जाएगा काम। देखिए टेन पी की बात करें तो पी देखो यहां पर ये कोण है, जब ये कोण पी है तो आप बता सकते हो इसके सामने वाली भुजा ये क्या हो जाएगी, ये लंब हो जाएगी, ठीक है ना, याद रखना है ये भुजा अब लंब हो जाएगी। किसके लिए, टेन पी अगर कोण निकालना है, मानी टेन पी का मान निकालना है तो आपको ये भुजा को क्या लिखना है, लंब लिखना है, और ये लंब लिखना है, कर्ण बदलता नहीं है, अगर ये लंब है तो फिर आधार ये हो जाएगा, ठीक है ना। आपको सबसे पहले ये भुजा पाइथागोरस प्रमेय से निकालें। देखिए यहां लिख दें समकोणी त्रिभुज पी क्यू आर में पाइथागोरस प्रमेय लगाएं, पाइथागोरस प्रमेय से।
तो क्या होता है पाइथागोरस प्रमेय, मेरे ख्याल से आपको अच्छी तरीके से पता है। क्या पी आर का स्क्वायर बराबर पी क्यू का स्क्वायर प्लस क्यू आर का स्क्वायर, कर्ण का स्क्वायर बराबर इन दोनों भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर। तो ये तो आपका पंद्रह तेरह दिया गया है तो लिख दें तेरह का स्क्वायर, ये दिया है बारह, बारह का स्क्वायर प्लस क्यू आर हमें ज्ञात करना है। ठीक, तो ये तेरह का स्क्वायर एक सौ उनहत्तर और ये बराबर का निशान, यहाँ पर बारह का स्क्वायर कितना एक सौ चवालीस और ये प्लस का क्यू आर का स्क्वायर, ये एक सौ चवालीस इधर ले आएंगे तो एक सौ उनहत्तर माइनस का एक सौ चवालीस और बराबर में हो जाएगा क्यू आर का स्क्वायर। बताएं कितना बच गया, ये आपका नौ में से चार घटेगा पाँच बचेगा, ये पच्चीस हो जाएगा। ठीक है, क्यू आर का स्क्वायर अगर वर्गमूल ले लें तो क्यू आर बराबर कितना हो जाएगा पाँच। ये आपका एक जो भुजा है वो पाँच निकल आई, पाँच सेंटीमीटर। ठीक, क्लियर। अब आते हैं, देखिए हमें दो चीजें चाहिए, टेन पी चाहिए और कॉट आर चाहिए। पहले हम टेन पी की बात करें। टेन पी अभी हमने आपको बता दिया कि पी अगर कोण लेना है तो ये भुजा आपका लंब हो जाएगा, क्योंकि पी के सामने वाला यही तो है ना, न्यून कोण के सामने वाली भुजा को क्या कहते हैं, लंब कहते हैं। तो ये आपका लंब है, ये आधार है। तो यहां पर आपको लिखना है टेन बराबर होता है लंब बटे आधार, लंब बटे आधार। हमने बताया लंब कितना है, लंब आपका ये है क्यू आर और अपॉन में पी क्यू। ठीक, तो ये आपके पास हो गया कितना, पाँच बटे बारह। टेन पी की वैल्यू देखो यहाँ पे हमने लिख दी। इसके बाद हमें काई की वैल्यू ज्ञात करनी है, कॉट आर की। तो यहाँ पर कॉट आर बराबर और निकालो, कॉट आर. देखिए अगर हम आर कोण लें, याद करें आर अगर कोण लेंगे तो आर के सामने वाली भुजा को अब इसको लंब मानेंगे, ये लंब है, ये आधार है, कर्ण बदलेगा नहीं। ठीक, तो कॉट बराबर सूत्र होता है, ये टेन का व्युत्क्रम होता है, टेन बराबर लंब बटे आधार है, तो ये क्या हो जाएगा, आधार बटे लंब हो जाएगा। अब आधार इसमें क्या है, आधार इसमें है क्यू आर और बटे में लंब, लंब कितना है, लंब आपका ये है पी क्यू। ठीक, तो बताएं कितना हो जाएगा, पाँच बटे बारह, ये भी हो जाएगा, ये पाँच और बटे में बारह। क्लियर। अब देखिए इनको हम यहां पर रख दें तो बस सीधा सीधा मान ज्ञात हो जाएगा। यहां लिख के दिखा दें, tan P minus cot R का मान हमें ज्ञात करना है। तो बताएं टेन पी की वैल्यू हमने क्या निकाली है, पाँच बटे बारह और minus cot R, cot R का मान भी आपने पाँच बटे बारह ही निकाला है, तो क्या होगा, घट जाएगा, जीरो हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से आपके पास ये Tan P minus cot R की वैल्यू कितनी हो गई? ज़ीरो। ओके, किसी को कोई डाउट? देखिए अगर किसी को कोई डाउट है तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ, ठीक है। अगर आपको बिल्कुल अच्छा समझ में आ रहा है तो वीडियो को एक बार लाइक कर दो भाई, ठीक है। चलिए आगे क्वेश्चन नंबर तीन। देखिए क्वेश्चन नंबर तीन, इसमें यहाँ पर उन दोनों प्रश्नों से थोड़ा उल्टा है। क्या उल्टा है समझें बात ध्यान से। यहाँ पर भुजाएँ नहीं दी गई हैं, साइन ए निष्पत्ति दी गई है तीन बटे चार। देखिए साइन बराबर होता क्या है, आपको पहले एक त्रिभुज बनाना है और इस त्रिभुज में नाम देना है ए बी सी, ठीक है। साइन बराबर क्या होता है, लंब बटे कर्ण। साइन ए बराबर, देखिए ध्यान दें, साइन ए बराबर तीन बटे में चार दिया गया है, होता है लंब बटे कर्ण वास्तव में। इसका मतलब है लंब पर आपको तीन लिखना है, कर्ण पर आपको चार लिखना है। अब आपको यह भी देखना है कि कौन सा लंब है, कौन सा कर्ण है, कौन सा आधार है, ये भी आपको पता करना है। तो चूंकि कोण दिया गया है, न्यून कोण दिया है ए, इसलिए ए वाले सामने की भुजा को क्या कहेंगे हम, लंब कहेंगे। ये आपका लंब है, तो लंब पे कितना लिखना है, तीन लिखना है। और जब लंब ये है तो आधार फिर ये हो जाएगा, आधार पता नहीं है, कर्ण कितना है, चार है, इस पर चार लिख दें। क्लियर बात है, ये आधार आपको पता करना है। चलिए यहाँ पहले हम पाइथागोरस प्रमेय से पहले आधार पता कर लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ लिख दें पाइथागोरस प्रमेय से समकोणी त्रिभुज ए बी सी में पाइथागोरस प्रमेय लगा दें, प्रमेय से। तो बताएं क्या होता है, अभी हमने बताया वही लिखना है आपको। क्या लिखना है, सी ए का स्क्वायर बराबर सी बी का स्क्वायर प्लस बी ए का स्क्वायर, ठीक है। सी ए का स्क्वायर का मान दिया है चार, तो लिख दें चार का स्क्वायर बराबर सी बी ये तीन दिया गया है, तीन का स्क्वायर लिख दें। ये हमें बी ए का मान ज्ञात करना है, ठीक है। तो चार का स्क्वायर सोलह होता है, तीन का स्क्वायर नौ प्लस बी ए का स्क्वायर, यहाँ पर इधर ले आएंगे तो ये आपका हो जाएगा सोलह माइनस नौ और बराबर में लिखना है बी ए स्क्वायर, ठीक है। इसके बाद आगे आए तो यहाँ पर सोलह में से नौ घटा दें, कितना बचेगा, सात बचेगा। तो बी ए स्क्वायर और बराबर लिखना है कितना, सात। अगर वर्गमूल ले लिया जाए तो बी ए बराबर आपको कितना लिखना है, अंडर रूट सात। क्लियर। अब आपकी ये वाली भुजा ज्ञात हो गई। अब आपको चाहिए क्या, चलिए यहाँ पे आ जाएं। आपको निकालना है कॉस ए का मान। ये देखिए ध्यान दें, फिर वही बात कि ये वाला कोण न्यून कोण है, लिखा है ना ये, तो ये न्यून कोण है, इसका मतलब लंब तो आपका यही रहेगा, आधार ये रहेगा, कर्ण ये रहेगा। कॉस बराबर सूत्र क्या होता है, आधार बटे कर्ण। क्या होता है, आधार बटे कर्ण। अब आधार आपका क्या है, हमने बताया आधार आपका है ए बी, या बी ए एक ही बात है, और अपॉन कर्ण कितना है, सी ए। ठीक, अब ए बी बराबर आपने कितना निकाल लिया है, ए बी बराबर अंडर रूट सात निकाल लिया है, और अपॉन में सी ए इसकी वैल्यू कितनी है, चार है। तो अब हमारे पास ये कॉसेक का मान ज्ञात हो गया। ठीक है, अब दूसरा एक और दिया गया है, यहां पर टेन ए का मान ज्ञात करना है। टेन बराबर क्या होता है, ये होता है लंब बटे आधार। बस ये याद करना है, अगर आपने याद ना कर पाया, याद करने का तरीका भी हमने आपको बता दिया, क्या फिर एक बार याद दिला दें। ये देखिए, अगर आपको साइन ए की वैल्यू ज्ञात करनी है, साइन थीटा की वैल्यू ज्ञात करनी है, हमने आपको सूत्र बताया L A L upon K K A, लाल बटे कका। तो यहां पर, यहां पर देखिए ये साइन क्या मान होता है, एल बटे ए मानी लंब बटे कर्ण, साइन होता है। यहां पर ये क्या होता है, आधार बटे कर्ण, आधार बटे कर्ण मानी कॉस होता है। तो ये आपका साइन है, ये आपका कॉस है, और ये आपका क्या है, टेन, लंब बटे आधार, ये क्या है, टेन है। बस इतना याद रखना है। अगर इधर से नंबर लगा देंगे तो ये कॉट हो जाएगा, आधार बटे लंब कॉट हो जाएगा, कर्ण बटे आधार ये सेक हो जाएगा, और कर्ण बटे लंब ये कॉसेक हो जाएगा। बस सीधा सीधा इतना याद रखना है, कोई खास बात नहीं है। चलिए अच्छा बताएं आपको, देखो टेन ए की वैल्यू कैसे ज्ञात करेंगे, टेन बराबर है लंब बटे आधार, ठीक है ना। अब बताएं लंब की वैल्यू क्या है, लंब है आपका बीसी, बीसी या सीबी एक ही बात है, और अपॉन आधार ये आपका है बी ए या ए बी, कुछ भी लिख लें वही। तो अब बताएं ये कितना है, ये आपका तीन है, और ए बी की वैल्यू हमने ये निकाल ली है अंडर रूट सात। तो ये टेन ए बराबर कितना हो जाएगा, टेन ए बराबर तीन बटे अंडर रूट सात। क्लियर, बस दो ही चीजें पूछी गई थी, क्लियर हो गया। चलिए क्वेश्चन नंबर चौथा देखें। देखिए एक साथ दो क्वेश्चन लिखे हुए हैं, एक तो चौथा नंबर, एक पांचवा नंबर। तो यहां पर पंद्रह कोटि बराबर आठ दिया गया है और साइन ए और सेक ए का मान ज्ञात करिए। तो चलिए पहले हम इसी को देख लेते हैं। यहाँ पर आपको जो दिया गया है वो है पंद्रह कॉट ए बराबर में लिखा है कितना, आठ। ध्यान से समझना है। तो यहाँ पर अगर हम कॉट ए का मान निकालें तो ये आपका कितना हो जाएगा, आठ अपॉन में पंद्रह आ जाएगा। अगर हम यहाँ से एक चित्र बनाएं, समकोणी त्रिभुज बनाएं और समकोणी त्रिभुज का नाम दे दें ए बी और सी, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर ये एंगल बना हुआ है कितना, ए, ये न्यून कोण है और न्यून कोण के सामने वाली ये भुजा को क्या कहेंगे, लंब कहेंगे। ये आपका लंब हो जाएगा, ये आपका आधार हो जाएगा, और कर्ण कभी बदलता नहीं है, नब्बे अंश के सामने वाली भुजा को कर्ण कहते हैं। तो यहाँ पर कॉट जो दिया गया, कॉट बराबर क्या सूत्र होता है, अभी हमने आपको ये फॉर्मूला जो बताया था, कौन सा, लाल अपॉन के के ए, ये होता है साइन, ये होता है कॉस और ये होता है टेन, और टेन का उल्टा करेंगे तो क्या होता है, कॉट, अर्थात कॉट बराबर हो जाएगा आधार बटे लंब, क्या हो जाएगा, इसको आधार कहेंगे, ये लंब कहेगा, कहलाएगा, ठीक है। तो ये आपका आधार आठ लिख दें और लंब पे कितना लिख दें, ये पंद्रह लिख दें। समझे बात ध्यान से, क्लियर हो गई बात। अब आपको ये कर्ण पता नहीं है, पहले हम कर्ण का मान पता कर लें। समकोणी त्रिभुज ए बी सी में आपको पाइथागोरस प्रमेय लगानी है। पाइथागोरस प्रमेय से क्या होता है, पाइथागोरस प्रमेय आपको पता ही है। सी ए का स्क्वायर अर्थात कर्ण का स्क्वायर बराबर क्या लिख दें, बी सी का स्क्वायर मानी डायरेक्ट लिख दें, देखिए पंद्रह है, पंद्रह का स्क्वायर लिख दें, और ये आपका लिखना है बी ए का स्क्वायर मानी आठ का स्क्वायर, ठीक। तो पंद्रह का स्क्वायर करेंगे दो सौ पच्चीस और आठ का स्क्वायर करेंगे आठ का आठ में गुणा आठ अट्ठे चौंसठ, योग कर दें दोनों का, पाँच चार नौ, छः दो आठ और दो सौ नवासी, इसका वर्गमूल लेंगे तब सी ए का मान आएगा सत्रह का, सत्रह गुणे सत्रह दो सौ नवासी होता है। तो यहाँ पर सी ए का मान आपका, ये कर्ण का मान कितना आ जाएगा, सत्रह आ जाएगा, ठीक। अब बताएं क्या आपको निकालना है। अब आपको बिल्कुल छोटी छोटी सी दो बातें आपको पता करनी है। एक सबसे पहले साइन ए का मान पता करना है। साइन बराबर अभी हमने आपको सूत्र बताया लंब बटे कर्ण होता है, होता है ना। साइन बराबर ये देखिए लंब बटे कर्ण, ये साइन होता है, ये कॉस होता है, ये टेन होता है, ठीक है ना। तो साइन बराबर लंब बटे कर्ण। अब बताएं इसमें लंब क्या है, क्योंकि आधार पे ये वाला ये देखो कोण जो बना है न्यून कोण, वो उसके सामने वाली भुजा यही तो लंब है, तो इसको लिखना है बी सी और कर्ण आपका सी ए। बी सी की वैल्यू है पंद्रह और सी ए की वैल्यू है सत्रह, तो इस तरीके से साइन ए का मान ये निकल आया कितना, पंद्रह बटे सत्रह। इसके बाद सेक ए, अब देखिए सेक ए को देखें कैसे, सेक काय का व्युत्क्रम है, कॉस का। ये देखिए बीच में ये होता है साइन और ये कॉस होता है, इसका व्युत्क्रम करेंगे तो क्या करेंगे, कर्ण बटे आधार लिखेंगे। क्या लिखेंगे, कर्ण बटे आधार। अब बताएं कर्ण, यहां पर कर्ण कितना है, ये है आपका सी ए और आधार कितना है बी ए, तो इसको आपको लिखना है सत्रह बटे आठ, ठीक। ये आपका क्लियर होगा, कोई डाउट? चलिए यहां पर देखिए, यहां पर आपको जो ज्ञात करना है वो क्या है, सभी त्रिकोणमिति अनुपात, मानी एक आपको दिया गया है और छह होते हैं तो क्या पूछा, पांच त्रिकोणमिति निष्पत्तियां आपसे पूछी गई, जो शेष पांच हैं वो सब बतानी है। तो यहां पर देखें लिखा है सेक थीटा बराबर तेरह बटे में कितना है बारह, ठीक है। यहां पर अगर हम त्रिभुज बना दें, ये आपको यहां पर लिखना है थीटा, सेक बराबर देखिए अभी अब L A L upon K K A, यहां पर आए ये साइन है, ये आपका क्या है कॉस है, और कॉस का व्युत्क्रम सेक होता है, तो सेक दिया गया है, इसका मतलब कर्ण बटे आधार। यहां पर आपको लिखना है कर्ण और ये है आपका आधार, अर्थात हम कह सकते हैं कि जो कर्ण है वो आपका कितना है, ये तेरह है।
और आधार है वो कितना है, ये बारह है, ठीक, क्योंकि ये इस भुजा को क्या कहेंगे, ये लंब है ना, लंब वाली भुजा हमें पता नहीं है, तो अब हमें लंब पहले ज्ञात करना है, ठीक। यहाँ पर लगा दें पाइथागोरस प्रमेय, तो सबसे पहले यहाँ पर लिखें पाइथागोरस प्रमेय से, प्रमेय से क्या होता है पाइथागोरस प्रमेय, आपको लिखना है ये आपका है कितना, तेरह है, इसका स्क्वायर, ये ज्ञात, ये आपको कर्ण का मान दिया गया है, और ये आपका लंब ज्ञात करना है। लंब को हम एल से लिख लिया, हमने नामकरण नहीं किया है, तो लंब पे क्या लिख दिया, एल, तो ये एल का स्क्वायर ये ज्ञात करना है, और आधार ये कितना है बारह, तो लिख दें बारह का स्क्वायर, ठीक है ना। अब तेरह का तेरह में स्क्वायर करेंगे एक सौ उनहत्तर, तेरह का तेरह से गुणा एक सौ उनहत्तर, और ये हमें लंब का वर्ग ज्ञात करना है, प्लस यहाँ पर लिखेंगे बारह का स्क्वायर एक सौ चवालीस, इधर ले आए एक सौ उनहत्तर माइनस एक सौ चवालीस बराबर हो जाएगा लंब का स्क्वायर। तो यहाँ कितना बचेगा, पच्चीस बचेगा, तो लंब का स्क्वायर पच्चीस, इसलिए लंब बराबर कितना हो जाएगा, पाँच सेंटीमीटर हो जाएगा। ये आपकी ये वाली भुजा लंब वाली कितनी निकल आई, पाँच। अब आपको बस वही सीधा सीधा काम, साइन निकालना है, कॉस निकालना है, बस पांच निष्पत्तियां जो बची उनको निकालना है। साइन थीटा बराबर क्या लिख दें, लंब बटे कर्ण। लंब कितना है, लंब ये देखिए हमने निकाल लिया कितना, पाँच, और कर्ण पर, कर्ण पर कितना लिखना है, तेरह, तो पाँच बटे तेरह ये साइन थीटा का मान हो जाएगा, ठीक है ना। इसी के साथ आपको अगर कॉस थीटा का मान ज्ञात करना है तो आपको लिखना होता है आधार बटे कर्ण। आधार देखें कितना है, आधार ये है आपका बारह और कर्ण कितना है तेरह, तो ये आपका निकल आया साइन थीटा का मान, फिर कॉस थीटा का मान, दो निकल आए ना। इसके बाद हम टेन थीटा निकाल दें, यहां लिख दें टेन थीटा का मान बताएं कितना हो जाएगा, टेन बराबर होता है लंब बटे आधार होता है ना। अब बताएं लंब कितना है, ये लंब हमने निकाल लिया है कितना, पाँच, तो लंब पे लिख दें पाँच और अपॉन आधार पे कितना लिख दें, बारह लिख दें, तो ये आपका टेन थीटा का मान पाँच बटे बारह हो जाएगा। इसके बाद अब आपको कॉट थीटा अगर निकालना है तो कॉट बराबर हमने आपको बताया, क्या बताया, टेन का व्युत्क्रम, टेन आपका ये लिखा है तो इसको लिखना है आधार बटे लंब, ये लंब बटे आधार है ना, तो व्युत्क्रम करोगे क्या हो जाएगा, आधार बटे लंब। अब आधार पे कितना है बारह और लंब पे कितना है पाँच, तो ये आपका कॉट थीटा का मान हो गया। ये देखिए सबके आंसर, आंसर लिखते जाएं इस पे, है ना। अब आपके पास क्या बचा, साइन हो गया, कॉस हो गया, टेन हो गया, कॉट हो गया, और सेक तो सवाल में दिया ही गया, एक निष्पत्ति और बची कॉसेक थीटा। तो यहां पर आपको लिखना है कॉसेक थीटा। कॉसेक का का व्युत्क्रम होता है साइन का, साइन बराबर होता है लंब बटे कर्ण, तो यहां लिखना है कर्ण बटे लंब, ठीक है ना। अब बताएं कर्ण कितना है तेरह और लंब कितना है पांच, ठीक, तो ये आपका कॉसेक थीटा का मान। क्लियर? तो छह निष्पत्तियां आपकी होती है, इसमें से एक निष्पत्ति केवल दी गई थी, पांच निष्पत्तियां हमने ज्ञात कर दी। क्लियर? चलिए और आगे सवाल नंबर पांचवा देखें, छठवां देखिए क्वेश्चन नंबर छठवां, यदि ए और बी दोनों न्यून कोण हैं, चित्र से देखें, जैसे हम कोई एक समकोणी त्रिभुज बनाएं और इसमें दो कोण कौन कौन से, ए और बी, ए और बी ये दोनों न्यून बनाने हैं और ये आपका सी वाला समकोण बना दें। ठीक, ए और बी दोनों न्यून कोण हैं, सी वाला समकोण बना दें। तो यहाँ पर आपसे दिया गया है, एक बात और दी गई है कि कॉस ए बराबर कॉस बी, ये भी दिया गया है। तो दिखाना है कि कोण ए मानी ये दोनों कोण आपस में बराबर हैं, ये दिखाना है। चलिए देखो कैसे करते हैं। हमें जो बात दी गई है हम उस पर अगर आ जाएं, हमें दिया गया है कॉस ए बराबर कॉस बी। अब बताएं कॉस ए की निष्पत्ति क्या होती है, कॉस बराबर क्या होता है? कॉस, देखिए ये कोण आपका ए वाला हम ले लेके चल रहे हैं, अगर ए वाला कोण लेंगे तो निश्चित रूप से ये लंब हो जाएगा, ये आधार हो जाएगा और कर्ण बदलता नहीं है। तो यहां पर कॉस बराबर सूत्र होता है आधार बटे कर्ण होता है ना, तो आधार इसमें कौन सी भुजा है, सी ए, और कर्ण कौन सा है, ए बी। समझे बहुत ध्यान से, हमने ये आधार क्यों माना, क्योंकि हमने बताया कि नब्बे अंश के सामने वाली भुजा ये हमेशा, सॉरी ये न्यून कोण के सामने वाली भुजा हमेशा ये क्या कहलाती है, लंब कहलाती है। तो ये तो लंब है ही है पक्का, जब ये लंब है तो ये आधार हो जाएगा अगर, और ये कर्ण तो बदलता नहीं है, तो आधार बटे कर्ण ये आपका कॉस ए का मान निकल आया। अब बराबर का चिन्ह लगा दें, अब देखिए फिर बदल जाएगा, कॉस बी लिखा है तो अब बी वाला ये न्यून कोण है, अब बी वाले के सामने वाले पे आओ तो ये आपका लंब हो जाएगा, जब ये लंब हो जाएगा तो ये आधार हो जाएगा, पक्का है ना। अब आपको ये याद रखना है कि ये आधार, ये लंब है और ये आधार है, ठीक। तो सूत्र आपके पास वही लगेगा, कौन सा, आधार बटे कर्ण। तो आधार बटे कर्ण, इसका मतलब आधार आपका कौन सा है, बीसी है, और कर्ण कौन सा है, ये आपका ए बी है, ठीक है ना। फिर समझे आपको क्या समझना है, कॉस बी की वैल्यू जब ज्ञात करेंगे तो बी वाले एक सामने पे आए तो ये आपका लंब हो जाएगा और आधार ये हो जाएगा। सूत्र होता है आधार बटे कर्ण मानी बीसी बटे ए बी। क्लियर। इसमें अगर हम सीधा सीधा देखें तो A B A B cancel हो रहा है, तो यहां ऐसे भी लिख सकते हैं सी ए बराबर बी सी। सी ए बराबर बी सी का क्या मतलब है, सी ए बराबर बी सी मानी ये दोनों भुजाएं आपस में कैसी हैं, बराबर बराबर। आपको पता बहुत अच्छी तरीके से है, किसी भी त्रिभुज की अगर दोनों भुजाएं बराबर होती हैं तो दोनों संगत कोण आपस में बराबर होते हैं। तो जब ये भुजा और ये दोनों भुजाएं बराबर हैं तो इसका मतलब इसके सामने की ये वाली कोण और इसके सामने का ये वाला कोण, ये दोनों कोण भी आपस में कैसे होंगे, बराबर होंगे। अर्थात हमें लिखना है कोण बी बराबर कोण ए, या लिख दें कोण ए बराबर कोण बी। ठीक, बराबर भुजाओं के सामने के कोण भी आपस में कैसे होते हैं, बराबर होते हैं, इसलिए आपको लिखना है कोण ए बराबर कोण बी। यहां लिख दें प्रूफ।
ठीक है, किसी को कोई डाउट? चलिए क्वेश्चन नंबर छठवां देख, सातवां देखें। देखिए क्वेश्चन नंबर सात लिखा है, यदि कॉट ए बराबर सात बटे आठ तो हमें पहले नंबर पे ज्ञात करना है one plus sine theta into one minus sine theta upon one plus cos theta into one minus cos theta का मान ज्ञात करना है। और इसी का दूसरा एक और सवाल है, उसमें लिखा है कॉट स्क्वायर थीटा का भी मान हमें ज्ञात करना है। चलिए देखो कैसे करेंगे। सबसे पहले हमें दिया गया है कॉट थीटा बराबर में सात बटे आठ। ठीक, समझे बात ध्यान से। हमने आपको बताया कॉट बराबर होता क्या है, कॉट थीटा की निष्पत्ति में साइन कॉस टेन और टेन का व्युत्क्रम कॉट होता है। टेन का अगर याद है तो उसका उल्टा कर दें, अगर याद कुछ नहीं है तो सीधा सीधा वही राम रामबाण जो है उसको याद रखें। क्या L A L upon K K A, ये क्या है साइन, ये क्या है कॉस, और ये आपका है टेन। अगर इसका टेन का उल्टा कर दें तो क्या हो जाएगा, कॉट हो जाएगा, मानी आधार बटे लंब। क्या हो जाएगा, आधार बटे में लंब। इसका मतलब आधार आपका कितना है सात है और लंब आपका कितना है आठ है। तो यहां पर आपको एक समकोणी त्रिभुज बनाना है और यहां पर न्यून न्यून कोण थीटा लिखना है। ये आपका 90 है, नामकरण कर दें ए बी सी। ठीक, अब आपको आधार पर क्या लिखना है, ये देखिए आप ध्यान दें, यहां पर अगर थीटा माना है इसका मतलब ये लंब हो गया, ये आधार हो गया, ये कर्ण हो गया। तो चलिए कोई बात नहीं, अब यहां पर देखिए आधार पर आपको क्या लिखना है सात, यही तो आधार है क्योंकि ये हमने बताया लंब है, थीटा के सामने वाली भुजा लंब होती है, ये आधार है। तो आधार पे आपको सात लिखना है और लंब पे आपको क्या लिखना है आठ लिखना है। अब आपको कर्ण ज्ञात करना है, पाइथागोरस प्रमेय लगा दें, यहां लिख दें पाइथागोरस प्रमेय से। क्या है पाइथागोरस प्रमेय? पाइथागोरस प्रमेय के अनुसार ये कर्ण का जो मान है वो क्या होता है, कर्ण का वर्ग बराबर होता है इन दोनों भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर, अर्थात आठ का स्क्वायर प्लस सात का स्क्वायर। बताएं आठ अट्ठे चौंसठ हो जाएगा, सात का सात में गुणा सात सत्ते उनचास हो जाएगा, नौ चार तेरह का तीन और दस और एक ग्यारह, मानी ये आपका सी ए स्क्वायर बराबर कितना हो जाएगा एक सौ तेरह। अगर वर्गमूल लें तो सी ए बराबर अंडर रूट एक सौ तेरह लिख दें, ठीक है ना, वर्गमूल नहीं आएगा इसलिए अंडर रूट का निशान लगा दिया। ये आपका यहां लिख दें अंडर रूट एक सौ तेरह है। अब बताएं क्या हमें निकालना है, हमें निकालना है यहां से साइन थीटा की जरूरत है और कॉस थीटा की जरूरत है, है ना। तो यहां साइन थीटा और कॉस थीटा दोनों के मान हम ज्ञात कर लें। चलिए यहां करके दिखा देते हैं। बताएं साइन थीटा का मान कितना हो जाएगा, साइन थीटा बराबर होता क्या है, लंब बटे कर्ण। अभी हमने ये लिखा था ना, अभी लिखा था लाल बटे कक्का, है ना, उसी से साइन थीटा बराबर क्या लिखेंगे, लंब बटे कर्ण।
अब बताएँ लंब कितना है, यहाँ पर देखें लंब कितना है, ये है आठ, डायरेक्ट लिख दें आठ, और बटे में कर्ण, कर्ण कितना है अंडर रूट एक सौ तेरह। अब बताएँ कॉस थीटा का मान निकालें तो कॉस थीटा बराबर क्या हो जाएगा, ये होता है आधार बटे कर्ण, आधार और बटे में लिख दें कर्ण। बताएँ आधार कितना है, आधार है आपका सात और कर्ण कितना है अंडर रूट एक सौ तेरह। ठीक, ये आपका साइन थीटा और कॉस थीटा का मान ज्ञात हो गया, इसमें भर दें बस आंसर आ जाएगा। तो अब हम नंबर एक जो हमें जिसकी वैल्यू ज्ञात करनी है उसको लिख लें। क्या लिखा है, वन प्लस साइन थीटा और इनटू में वन माइनस साइन थीटा और अपॉन में लिखा हुआ है कितना, वन प्लस कॉस थीटा और यहाँ पर लिखा है वन माइनस कॉस थीटा। ठीक है ना, बस एक बार ऐसा भी कर सकते हैं, इसका इसमें सीधा सीधा पहले गुणा कर लें, नीचे भी गुणा कर लें, उसके बाद में मान रख दें, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यहाँ कर सकते हैं, देखिए वन प्लस साइन थीटा का वन माइनस साइन थीटा में जब गुणा करेंगे तो आएगा one minus sine square theta और अपॉन में बिल्कुल ठीक इसी प्रकार वन प्लस कॉस थीटा का वन माइनस कॉस थीटा में जब गुणा करेंगे तब ये हो जाएगा one minus cos square theta. ठीक है, अब यहाँ पर आपको ये जो साइन थीटा और कॉस थीटा की वैल्यू निकाली है वो रख दें। ये देखिए साइन थीटा का मान हमने निकाला है, देखिए वन फिर माइनस, अब साइन थीटा का मान लिखना है आठ बटे में अंडर रूट एक सौ तेरह और इस पर स्क्वायर लगा दें क्योंकि साइन का स्क्वायर है ना, और अपॉन में बिल्कुल ठीक इसी प्रकार यहाँ पर वन माइनस कॉस थीटा का मान कितना है सात बटे में अंडर रूट एक सौ तेरह और इस पर भी आपको स्क्वायर लगाना है। चलिए यहाँ दिखा दें बराबर का निशान, यहाँ पर बताएं देखिए क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा वन माइनस, यहाँ पर स्क्वायर करेंगे आठ अट्ठे चौंसठ हो जाएगा, यहाँ पर ये अंडर रूट खत्म हो जाएगा एक सौ तेरह हो जाएगा। नीचे आ जाएं तो ये आपका वन माइनस, इसी प्रकार सात का स्क्वायर करेंगे सात सत्ते उनचास बटे में एक सौ तेरह। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए ऊपर और नीचे, ऊपर में आपको एलसीएम लेना है वन अपॉइंट मानी एक सौ तेरह और नीचे से भी एलसीएम एक सौ तेरह आएगा। सीधा सीधा कैंसिल कर दें, अगर हम एक स्टेप छुपाना चाहें तो ये साइन ये एक सौ तेरह इसका एलसीएम ऊपर से और नीचे से लेने के बाद कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ से करना है आपको एक सौ तेरह माइनस में चौंसठ, यहाँ से करना है एक सौ तेरह और माइनस का उनचास। ठीक है, तो ये आपको ये घटा दें कितना बचेगा, तेरह से चार घटा दें नौ बच जाएगा और दस से छः घटा दें तो चार बचेगा उनचास, और अपॉन में नीचे क्या बचेगा, तेरह से नौ घटा दें तो चार बचेगा और ये दस से छः घट चार घटा दें तो छः बचेगा, मानी उनचास बटे चौंसठ आपका ये आंसर आ गया पहले वाले भाग का। किसका, ये इसका इतने का पूरे का आंसर कितना आ गया उनचास बटे चौंसठ। अब आपको यहाँ पर कॉट स्क्वायर थीटा की वैल्यू और ज्ञात करनी है। चलिए एक छोटा ही सी बात है, तो चलो यहाँ पर हम आपको ये कॉस थीटा की वैल्यू और ज्ञात करके बता दें।
कॉट थीटा की वैल्यू कैसे ज्ञात करेंगे बताओ? कॉट बराबर क्या फॉर्मूला होता है? कॉट टेन का व्युत्क्रम होता है ना, टेन बराबर होता है लंब बटे आधार, तो ये हो जाएगा आधार बटे लंब। क्या हो जाएगा? आधार बटे में लंब। बताएं इसमें आधार कितना है? ये आधार है सात और लंब कितना है? ये है आठ। और इसका जब स्क्वायर कर दें, क्योंकि कॉट स्क्वायर थीटा की वैल्यू हमें ज्ञात करनी है ना, तो यहाँ पर भी स्क्वायर लगा दें। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कितना, सात बटे सात का स्क्वायर सात सत्ते उनचास लिख दें और आठ का स्क्वायर आठ अट्ठे चौंसठ लिख दें। या फिर ऐसे भी कर सकते हैं कि यहाँ पर कॉट थीटा का मान पहले ज्ञात कर लें और फिर इसका स्क्वायर बाद में कर दें। तो ऐसे भी कह सकते हैं cot square theta equal to सात और बटे में आठ और इसका स्क्वायर कर दें, तो ये हो जाएगा सात सत्ते उनचास और बटे में आठ अट्ठे चौंसठ। ठीक, तो ये आपका हो गया कॉट स्क्वायर थीटा का मान। ठीक है, दोनों पार्ट क्लियर हो गए। वैसे तो आंसर दोनों के सेम है, है ना। इसको हल करेंगे, मानी इसको जब हम हल करेंगे तो भी वास्तव में कॉट स्क्वायर थीटा ही आएगा। ठीक, तो इस तरीके से आपके क्वेश्चन नंबर सात कंप्लीट हो गए। चलिए आते हैं आठवें क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर आठवां देखें, थ्री कॉट ए बराबर फोर, तो जांच कीजिए कि क्या one minus tan square A upon one plus tan square A बराबर cos square A minus sine square A है या नहीं। तो आपको क्या करना है, इसकी मदद से हमें टेन ए की मान ज्ञात करना है। फिर इस एल एच एस को हल करें, फिर इसके बाद में इसी की मदद से इस कॉस और साइन ए का मान ज्ञात करें, फिर इसमें रखें, दोनों पक्ष बराबर बराबर हैं या नहीं सिद्ध हो जाएगा। चलिए देखो कैसे करें। हमें दिया गया है थ्री कॉट ए और बराबर में कितना है चार। ठीक, तो आपको ये लिखने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए कि कॉट ए का मान हो जाएगा चार बटे में तीन, ये तीन का भाग हो जाएगा। अच्छा, इसके बाद यहाँ पर आपको एक ट्रायंगल बनाना है और इस ट्रायंगल में ए बी सी इसका नाम देना है। ठीक, अगर हमने यहाँ पर ए लिख दिया तो ये न्यून कोण हो गया और ये आपका लंब हो गया। ठीक है ना, इसी न्यून कोण के सामने वाली भुजा को लंब कहते हैं ना, ये लंब है, ये आधार है, ये कर्ण है। अब देखिए कॉट बराबर हमने क्या सूत्र बताया, टेन का व्युत्क्रम, टेन बराबर क्या होता है लंब बटे आधार, तो ये हो जाएगा आधार बटे लंब। ठीक है ना, आधार पर आपको लिखना है कितना चार और लंब पर लिखना है कितना तीन। ठीक, अब पाइथागोरस प्रमेय से ये कर्ण का मान हम ज्ञात कर लेंगे, तो लिख दें पाइथागोरस प्रमेय से। सारे सवाल एक जैसे हैं, किसी में कोई विशेष समस्या नहीं है। पाइथागोरस प्रमेय से तो ये हमारे पास हो जाएगा पाइथागोरस प्रमेय से कर्ण का वर्ग बराबर तीन का वर्ग प्लस चार का वर्ग। ठीक है ना, ये कर्ण का वर्ग बराबर क्या हो जाएगा, ये लंब है, लंब का वर्ग प्लस आधार का वर्ग, तो तीन का वर्ग नौ और चार का वर्ग सोलह, दोनों का योग करेंगे पच्चीस। अब इसका वर्गमूल लें तब ये हो जाएगा पाँच। ठीक, ये आपका पाँच हो गया। सेंटीमीटर इसलिए ना लिखें क्योंकि यहाँ पर मापें नहीं दी गई हैं। अब आपके पास यहाँ पर क्या लिखना है, देखिए इकाई की जरूरत है हमें, टेन ए की मान की जरूरत है। तो टेन बराबर क्या सूत्र होता है, टेन बराबर होता है लंब बटे आधार। बताएँ लंब क्या है, लंब इसमें है तीन और आधार क्या है, आधार है आपका चार। तो ये आपका टेन ए का मान क्लियर हो गया। ठीक, जरूरत हमें आर एच एस के लिए साइन और कॉस की और जरूरत है, तो यहाँ पर हम साथ साथ में दोनों काम एक साथ कर लें। सबसे पहले कॉस ए का भी मान निकाल लें, तो कॉस ए बराबर हो जाएगा आधार बटे कर्ण। क्या होता है सूत्र, आधार बटे कर्ण। अब बताएं आधार कितना है इसमें, आधार है आपके पास चार और कर्ण कितना है, कर्ण आपने पांच निकाल लिया, तो ये कॉस ए का मान हो गया। साथ ही साथ साइन ए का मान और निकालें तो साइन ए बराबर ये होता है लंब बटे कर्ण, और लंब की वैल्यू देखो कितनी है, लंब की वैल्यू है तीन और कर्ण की वैल्यू कितनी है पाँच, तो ये आपका साइन ए का मान तीन बटे पाँच। अब देखिए, चलो यहीं पे लिखेंगे। अब आपको एल एच एस लिखनी है। L H S, L H S बराबर क्या है, ये आपका one minus tan square A, one minus tan square A upon में one plus tan square A, ठीक है, यही तो है। अब टेन ए की वैल्यू हमने चूंकि ज्ञात कर ली है, अब यहां पर रखेंगे बस केवल एल एच एस क्लियर हो जाएगा। देखिए वन माइनस टेन ए का मान तीन बटे चार है, लिख दें तीन बटे चार और इस पर स्क्वायर लगा दें और अपॉन। इसी प्रकार आपको यहां लिखना है वन प्लस तीन बटे चार लिखना है और इसका भी स्क्वायर लिखना है, ठीक है ना। तो वन माइनस तीन का स्क्वायर नौ, चार का स्क्वायर सोलह, नीचे आ जाओ वन प्लस तीन का स्क्वायर नौ और चार का स्क्वायर सोलह, ठीक है। बिल्कुल सिमिलर तरीका से देखो करेंगे जैसे अभी उस क्वेश्चन में किया था। यहाँ पर सोलह एलसीएम आएगा ऊपर और सोलह एलसीएम नीचे आएगा, वो आपस में कैंसिल हो जाएगा। तो आपको यहाँ लिखना है सोलह माइनस नौ और नीचे लिखना है सोलह प्लस नौ, ठीक। लघुत्तम लेके हल कर लिया है। यहाँ पर देखिए सोलह एलसीएम आएगा, सोलह एकम सोलह माइनस नौ, तो सोलह माइनस नौ तो ये हो गया। इसी प्रकार सोलह एकम सोलह प्लस नौ ये हो गया, जो एलसीएम आया वो कैंसिल कर दिया। तो आपके पास ऊपर क्या बचेगा, ऊपर बचेगा सात और नीचे क्या हो जाएगा, ये दोनों को जोड़ेंगे तो पच्चीस हो जाएगा। सात बटे पच्चीस ये आपका एल एच एस का हल आया। अगर हम ये आर एच एस को हल करें तो अगर ये सात बटे पच्चीस आ जाए तो बराबर बराबर है, अन्यथा नहीं है। अब देखिए आर एच एस ले लें, आर एच एस, तो आर एच एस हमारे पास क्या है, लिखा है कॉस स्क्वायर ए और माइनस में लिखा है साइन स्क्वायर ए। अब कॉस ए और साइन ए की मान चूंकि हमने निकाल रखे हैं वही रखने हैं। कॉस ए का मान कितना लिखना है, चार बटे पाँच, तो लिख दें चार बटे में पाँच लिख दें और इस पर स्क्वायर लगा दें। अब माइनस का निशान लगाएं। अब साइन ए का मान बताएं कितना है, साइन ए का मान है तीन बटे पाँच, तो यहाँ पर लिख दें तीन बटे पाँच और इसका भी आपको स्क्वायर लिखना है, ठीक।
यहाँ पर हो जाएगा चार चौको सोलह और पाँच पंचे पच्चीस और माइनस का तीन का नौ और बटे में कितना पच्चीस। अब बताएँ सोलह में से नौ घटा दें कितना हो जाएगा सात और बटे में पच्चीस, क्योंकि हर समान है तो अंश को ही तो केवल घटाना है। सोलह में से नौ घटाएंगे कितना बच जाएगा सात और सात बटे पच्चीस। अब बताएं एल एच एस का जो हल निकला है ये देखिए और आर एच एस का हल ये बराबर बराबर है ना, क्लियर। तो इसका मतलब सत्य सिद्ध होता है। अतः आपको लिखना है one minus tan square A upon one plus tan square A बराबर में cos square A minus sine square A. यहाँ लिखना है सत्य है। क्या लिखना है? सत्य है। यही तो पूछा गया सत्य है या असत्य। क्लियर हो गया। चलिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर नौवा देखें। देखिए क्वेश्चन नंबर नौवा लिखा है त्रिभुज एबीसी में कोण बी आपका है वो समकोण है और टेन ए का मान one upon under root three है। तो आपसे पूछा गया है sine A cos C plus cos A sine C का मान बताइए, और दूसरे सवाल में पूछा गया है cos A cos C minus sine A sine C का मान आपको बताना है। चलिए देखो बहुत आसान सा काम है। आपको दिया गया है टेन ए और बराबर में दिया है वन अपॉन रूट थ्री, ठीक है। अब देखें समझें बात, आपको यहाँ पर एक ट्रायंगल बनाना है और यहाँ ये आपका ए कोण बनाना है न्यून कोण, और ये देखो लिखा है बी, ये समकोण लिखना है और यहाँ पर सी लिखना है, ठीक। ये आपका न्यून कोण हो गया। इसका मतलब ये न्यून कोण के सामने वाली भुजा ये आपकी निश्चित रूप से लंब हो गई, ठीक है। तो जब ये लंब हो गई इसका मतलब आधार ये हो जाएगा, कर्ण बदलता नहीं है। आपको दिया गया है यहाँ पर टेन ए का मान दिया गया है, टेन बराबर होता है लंब बटे आधार, तो इसका मतलब लंब पर आपको एक लिखना है और आधार पर आपको रूट थ्री लिखना है। क्लियर। अब आपके पास ये कर्ण वाली भुजा बची है, उसको निकाल लें पाइथागोरस प्रमेय से। क्या लिख दें, समकोणी त्रिभुज ए बी सी में आपको पाइथागोरस प्रमेय लगाना है, पाइथागोरस प्रमेय से। तो पाइथागोरस प्रमेय से क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा सी ए का स्क्वायर बराबर क्या लिख दें, एक का स्क्वायर और प्लस रूट थ्री का स्क्वायर। क्लियर। अब एक का स्क्वायर आपका एक होता है, रूट थ्री का स्क्वायर थ्री होता है, तब इसका दोनों का योग चार हो जाएगा। अब वर्गमूल लें तो सी ए बराबर आपको लिखना है दो, अर्थात ये कर्ण की वैल्यू आपकी दो निकल के आई, ठीक है। इसके बाद अब आपको देखो जरूरत का इकाई की है, हम आपके प्रश्न के मुताबिक चलेंगे। नंबर एक प्रश्न देखें, लिखा है साइन ए की हमें जरूरत है, है ना। तो आपको सबसे पहले साइन ए का मान ज्ञात करना है। साइन ए बराबर क्या लिखोगे, देखिए साइन बराबर लंब बटे क्या होता है, लंब बटे कर्ण। अब बताएं लंब क्या है, एक है, एक लिख दें। कर्ण क्या है, दो है, दो लिख दें। तो साइन ए का मान एक बटे दो हो गया। इसके बाद हमें जरूरत पड़ेगी कॉस सी की। अब आपको लिखना है कॉस सी की वैल्यू। कॉस सी बराबर देखें ध्यान दें, इसमें ध्यान देने की बात है। अब चूंकि सी लिख गया ये, तो इसका मतलब ये न्यून कोण हो गया आपका। अगर ये न्यून कोण हो गया तो इसके सामने वाली भुजा को ये लंब कहेंगे आप, ये भुजा लंब हो जाएगी, ये भुजा आधार हो जाएगी, कर्ण बदलता नहीं है। कॉस बराबर आपका सूत्र होता है आधार बटे कर्ण। क्या होता है? आधार बटे कर्ण। अब हमने बताया आपका बदल गया है, ये लंब हो गया है तो ये आधार हो गया है। अब आपको लिखना है आधार पे क्या लिखना है, आधार, ये हम भुजा का नाम दे दें, आधार है बी सी और कर्ण है आपका सी ए, ठीक है। तो आधार है एक और ये आपका कर्ण कितना है दो, तो एक बटे दो ये कॉस सी का मान हो गया। क्लियर। अब हमें जरूरत है कॉस ए की, तो अब बताएं कॉस ए बराबर कितना हो जाएगा, फिर वही लौट के आ गई ए, तो इसका मतलब ये आधार फिर हो गया, क्योंकि ए वाला कोण लेना है तो इसका मतलब ये आपका लंब हो जाएगा। अगर ये लंब हो जाएगा तो आधार यही होगा ना। सूत्र हमारे पास है आधार बटे कर्ण, कॉस ए बराबर क्या होता है आधार बटे कर्ण। इसका मतलब आधार आपको अब लेना है कितना ए बी और कर्ण कितना है वही सी ए। तो आधार पे ए बी पे क्या लिख दें, अंडर रूट तीन लिख दें, और ये आपका सी ए का मान दो है। तो अब कॉस ए का मान अंडर रूट तीन बटे दो क्लियर हो गया। इसके बाद एक वैल्यू और हमें जरूरत पड़ेगी, साइन सी की वैल्यू की जरूरत है। तो साइन सी फिर देखो पलट गया, साइन सी, सी मानी ये वाला, ये वाला कौन है ना, साइन, सूत्र वही लिखना है, साइन बराबर लंब बटे कर्ण। अब लंब वाली भुजा कौन सी हो जाएगी, हमने बताया सी वाली, सी के कोण सामने का जो होता है, सामने वाली भुजा होती है उसको हम लंब कहते हैं, अर्थात ये हमारा लंब हो जाएगा ए बी और कर्ण हमारा वही है सी ए। अब ए बी की वैल्यू आपको लिखनी है अंडर रूट तीन और बटे में कितना लिखना है दो। अब चलिए यहाँ पर जो हमें वैल्यू ज्ञात करनी है उसकी वैल्यू हम यहाँ पर ज्ञात करके दिखाते हैं आपको। ये देखो कितना है, sine A into cos C minus नहीं प्लस है, प्लस कॉस ए इंटू में साइन सी। अब इनको, इन मानों को इसमें आपको रखना है। चलिए यहाँ लिख के दिखा देते हैं। साइन ए हमने निकाला है कितना, एक बटे दो। कॉस सी, कॉस सी का मान भी हमने निकाला है एक बटे दो, ठीक है ना, फिर प्लस का निशान है। अब कॉस ए, कॉस ए का मान हमने निकाला है अंडर रूट तीन बटे दो, और फिर इसके बाद साइन सी, साइन सी का मान भी हमने निकाला है अंडर रूट तीन बटे दो। क्लियर। बस अब एक का एक में गुणा एक और दो का दो में गुणा चार कर दें, फिर प्लस का निशान लगा दें, और ये अंडर रूट तीन का अंडर रूट तीन में गुणा करेंगे पूरा तीन लिख दें, और दो का दो में गुणा चार लिख दें। अब देखो एलसीएम आपका चार आ गया, मानी हर जब बराबर होता है तो केवल अंश को जोड़ना होता है, मानी एक से तीन को जोड़ना है, तो एक प्लस तीन अर्थात चार, और चार का चार में भाग करेंगे तो कितना आएगा, एक आएगा। तो ये इस तरीके से जो पहला क्वेश्चन है उसका आंसर आपका एक आ गया, ठीक है। अब दूसरा क्वेश्चन आपको स्वयं करना है। क्यों करना है? आपके पास यहाँ सारी वैल्यू वही रखी है। कॉस ए का मान हमने पहले से निकाल के रखा है, ये देखिए कॉस ए का मान निकाल के रखा है ना। इसके बाद कॉस सी का मान भी निकाल के रखा है, देखो कॉस सी का मान ये निकाल के रखा है एक बटे दो, फिर आपको माइनस लिखना है। अब साइन ए, साइन ए का मान देखो एक बटे दो निकाल के रखा है, और साइन सी, साइन सी का भी मान आपको अंडर रूट तीन बटे दो हमने निकाल के पहले ही से रखा है। ये सारे मान जो निकाल के पहले ही से रखे हैं वो आपको यहाँ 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 लिखना है, बस इसको सॉल्व करना है, ठीक है ना। तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर नौ आपके नौ क्वेश्चन कंप्लीट हो गए, ठीक है। दसवां क्वेश्चन देखते हैं। देखिए दसवां क्वेश्चन, समकोणी त्रिभुज पी क्यू आर में ये क्यू वाला कोण समकोण दिया गया है, जबकि पी आर और क्यू आर दो भुजाओं का योगफल पच्चीस दिया गया है। इसमें पी क्यू भुजा की माप दी गई पच्चीस, पाँच सेंटीमीटर और साइन पी और कॉस पी तथा टेन पी का मान हमें ज्ञात करना है। चलिए देखो एक त्रिभुज बना दें, पहले पी क्यू आर एक त्रिभुज बनाएं। ये समकोणी त्रिभुज पी क्यू आर, इसमें क्यू वाला कोण ये समकोण बनाना है और फिर इसके बाद ये पी और पी क्यू यहां पर आर लिख दें, ठीक है। इसमें देखो क्या क्या दिया गया है। पी आर, पी आर कौन सी भुजा है, देखो ये वाली भुजा पी आर है, और ये P Q R, Q R कौन सी है ये, मानी इन दोनों भुजाओं का मान हमें, इन दोनों भुजाओं का योगफल हमें पच्चीस दिया गया है। पी क्यू ये वाली भुजा पांच दी गई, इसको लिख दें पांच, ठीक। इस भुजा और इस भुजा का योग हमें दिया गया है, हम ये मान लें ये भुजा हमारी एक्स है, ये भुजा वाई है। देखो समझो बात, क्या मान लिया हमने, मान लें पी आर भुजा है वो कितनी है, पी आर बराबर एक्स है, और ये आपकी क्यू आर है वो क्यू आर बराबर हमने कितना मान लिया, वाई मान लिया, ठीक। तब हमें जो दिया गया है उसके मुताबिक मान ये भुजा और ये भुजा दोनों का योगफल बराबर पच्चीस दिया गया है, तो आपको लिखना है एक्स प्लस वाई बराबर में कितना पच्चीस, ठीक है। यहां से किसी एक राशि का मान निकालें, अगर y का मान निकालें तो y बराबर हो जाएगा पच्चीस माइनस एक्स, इस पे एक समीकरण नंबर एक डाल, ठीक है। अब इसमें यहां पर पाइथागोरस प्रमेय लगा दें, समकोणी त्रिभुज पी क्यू आर में पाइथागोरस प्रमेय से, प्रमेय से क्या होता है पाइथागोरस प्रमेय आपको पता है, होता है कर्ण का वर्ग मानी एक्स का वर्ग बराबर वाई का वर्ग प्लस पांच का वर्ग, डायरेक्ट लिख दिया, कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग प्लस आधार का वर्ग, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा एक्स का वर्ग, देखिए एक्स वर्ग ज्यों का त्यों और y की वैल्यू हमने यहां से निकाली रख दें कितनी 25 माइनस एक्स और इसका स्क्वायर लिख दें प्लस और ये पांच का स्क्वायर कितना लिख दें 25।
तो यहाँ पर लिख दें x का स्क्वायर बराबर अब पाँच, ये x ए ऋण बी का होल स्क्वायर फॉर्मूला खोल दें, क्या हो जाएगा? 25 का स्क्वायर मानी 625 प्लस x का स्क्वायर मानी एक्स स्क्वायर, फिर माइनस इन दोनों के गुणांक का दूना करना है, 25x का दूना कितना लिखना है, 50x लिखना है, और प्लस में ये 25 आपका ज्यों का त्यों, ये एक्स स्क्वायर से ये एक्स स्क्वायर कैंसिल कर दें। अब क्या बचा, ये माइनस का 50x इधर ले आएंगे, 50x प्लस का हो जाएगा इधर, और बराबर इन दोनों को जोड़ दें तो 625 में 25 जोड़ देंगे, कितना हो जाएगा 650। बस 50 का भाग कर दें, x बराबर हो जाएगा 650 और बटे में 50 कर दें, एक जीरो कैंसिल कर दें, तेरह पंचे पैंसठ होता है, तेरह, x का मान कितना निकल आया तेरह, x मानी ये कर्ण की वैल्यू निकल आई तेरह सेंटीमीटर, ठीक है ना। ये देखिए, इसके बाद इस x का मान यहां रख दें समीकरण एक में, तो यहां लिख दें x का मान समीकरण एक में रख दें, तो यहां पर देखो कितना हो जाएगा y का मान, y इक्वल टू पच्चीस माइनस एक्स, एक्स की वैल्यू तेरह लिख दें, तो हमारे पास ये y की वैल्यू कितनी बचेगी बारह सेंटीमीटर में, मानी इकाई लिख दें यहाँ सेंटीमीटर, हाँ है ना सेंटीमीटर, तो सेंटीमीटर में हो जाएगी, क्लियर, ये भी सेंटीमीटर में। अब देखिए समझें, ये x की जो वैल्यू निकली है इसका मतलब ये कर्ण हो गया कितना तेरह है, और ये आपका y, ये आपका ये कितना है, ये बारह दिया गया है, ठीक है ना, और ये पहले से दिया गया है। तो अब हमें त्रिभुज की तीनों भुजाएं तीनों मापें पता हो गई, ठीक है। जब त्रिभुज की तीनों भुजाएं की मापें हमें पता हो गई हैं, अब हमें कोई दिक्कत नहीं है साइन पी की वैल्यू ज्ञात करने में। क्या दिक्कत है बताओ, साइन बराबर क्या हमने बताया, लंब बटे कर्ण, लिख दें लंब बटे कर्ण। आपको यहां पर पता होना चाहिए लंब क्या है, लंब आपका ये है कितना, पी क्यू आर लिख दें ना, क्यू आर लिख दें, चलो कोई बात नहीं, क्यू आर, और बटे में कर्ण, कर्ण कितना लिख दें पी आर। तो अब बताएं कितना लिख दें, बारह बटे में तेरह, ये आपका हो गया साइन ए की वैल्यू, साइन पी की वैल्यू। इसी प्रकार कॉस पी की वैल्यू अगर ज्ञात करें तो कॉस पी बराबर क्या हो जाएगा, आधार बटे कर्ण। बताएं इसमें आधार कितना है, आधार आपका ये पांच है, डायरेक्ट लिख रहे हैं हम, और बटे में कर्ण कितना है तेरह है, तो कॉस पी की वैल्यू ये हो गई। इसी प्रकार आपको अब टेन पी की वैल्यू ज्ञात करनी है, टेन बराबर होता है लंब बटे आधार, तो यहां पर लंब की वैल्यू आपकी कितनी है बारह है और आधार की वैल्यू पांच है, ठीक। तीनों बातें क्लियर हो गई। तो बस चलते चलते एक सवाल आपका दसवां के बाद ग्यारहवां सवाल और है, इसको भी देख लें। देखिए क्वेश्चन नंबर ग्यारहवां में बहुत सीधी सीधी बात है, यहाँ पर हमसे ये कहा गया है कि आपको बताना है कि ये लिखा हुआ है वो सत्य है या असत्य है, छोटी छोटी सी बातें हैं। आपको पता होना चाहिए कि टेन ए का मान जो होता है वो एक लिखा है टेन ए का मान हमेशा एक से कम होता है, गलत लिखा है। टेन ए का मान टेन पैंतालीस पर तो एक होता है, बाकी शून्य से अनंत तक होता है इसका मान, मतलब शून्य से और कहां तक, अनंत तक। टेन ए का मान शून्य से अनंत तक होता है, जबकि टेन पैंतालीस पर इसका मान एक होता है। इसमें लिखा है हमेशा एक होता है, असत्य लिखा है, ठीक है। एक तो आपको लिखना है असत्य, ठीक है। दूसरे पे आ जाएं तो लिखा है कोण ए के लिए, कोण ए के किसी मान के लिए सेक ए का मान लिखा है बारह बटे पाँच। सेक ए का मान बारह बटे पाँच लिखा है, वो क्या है, ये आपका सत्य लिखा है। क्या लिखा है, सत्य। कैसे जानोगे सत्य? क्योंकि सेक ए का मान जीरो से अनंत तक बढ़ता है। कहां से? जीरो से अनंत तक। तो यहां पर देखो बारह बटे पांच है, जीरो से बड़ा है और जाएगा कहां तक, अनंत तक जाएगा। इसका मतलब है कि सेक ए का मान ये बारह बटे पांच है, वो ठीक सही लिखा हुआ है। इसके बाद तीसरा क्या है, कोण ए के कोसाइन के लिए संक्षिप्त रूप में कॉस ए का प्रयोग करते हैं, बिल्कुल एकदम सत्य लिखा हुआ है। क्या लिखा है, सत्य लिखा है। कोण ए के कोसाइन के लिए इसका संक्षिप्त रूप कॉस ए लिखा जाता है। कॉट और ए का गुणनफल कॉट ए बिल्कुल असत्य है, क्योंकि कॉट और ए कोई राशि ही नहीं है। क्या है, असत्य। इसको अलग अलग हम नहीं लिख सकते हैं। इसके बाद किसी कोण थीटा के लिए साइन थीटा का मान चार बटे तीन है। देखिए साइन थीटा का मान हमेशा शून्य से एक के बीच में रहता है। किसमें, शून्य से एक के बीच में। तो यहां पर ये चार बटे तीन लिखा है, तो ये चार बटे तीन तो एक से बड़ा हो गया, जबकि एक से बड़ा नहीं होना चाहिए। ये भी आपका असत्य लिखा हुआ, ठीक। तो इस तरीके से ये आपकी एक्सरसाइज जो 8.1 चल रही थी वो अब समाप्त हो गई, ठीक है। और वन बाई वन एक एक करके हमने पूरे आपको क्वेश्चन भी करवाए हैं। सारे क्वेश्चन वैसे तो बिल्कुल सिंपल थे और एक के तरीके के दूसरे क्वेश्चन थे, लेकिन चूंकि आज प्रारंभिक स्तर से हमने आपको ये त्रिकोणमिति पढ़ाई है, मेरे ख्याल से अब तक आपने नहीं पढ़ी है, इसलिए आपको वन बाई वन एक एक करके क्वेश्चन कंप्लीट करवा दिए, ठीक है। आप अपनी पढ़ाई पर विशेष ध्यान दें, ये अमूल्य समय आप कतई बर्बाद न करें। अपने दोस्तों के साथ थोड़ा उठा बैठी कुछ कम कर दें। आप केवल और केवल पढ़ाई पर फोकस करें, क्योंकि आपका जितने आगे आप बढ़ते चले जा रहे हैं पढ़ाई का उतना ही हमें समय कम मिलने वाला है। इसलिए विशेष ध्यान दें पढ़ाई पर। इसी उम्मीद के साथ कि आप निरंतर अच्छी तरीके से पढ़ेंगे, आपके अच्छे नंबर आएंगे। आज का वीडियो हम यहीं समाप्त करते हैं। आज का वीडियो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा है तो इसको पहले सबसे पहले लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन जरूर दबाएं, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। Thank you.